हेलो हेलो प्यारे बच्चों, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग मेरे शेरों, कैसे हो आप सभी? आ गए? चलो जल्दी से शुरू करते हैं फिर हम लोग। आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके मुझे बताओ कि हाँ आप जुड़ गए हो और आपकी आवाज़ मुझे सुनाई पड़ रही है। ठीक है बच्चा? आ, देखो पीछे जो लिखा है उसको देख के परेशान नहीं होना, वो क्लास आपके चचा लोग की है, पहले जो चली थी आ, मतलब दोपहर में, तो आप लोगों की अभी चलेगी, हम शुरू करेंगे। सभी आ जाओ पहले तब। और जो खच्चर टाइप का सो रहा है ना उसको भी गिरा के लेके आओ जगा के, पानी वानी डाल के। और पानी डालने से ना जगे ना तो कीचड़ उचड़ डाल दो, जगा के लेके आओ सबको। चलो हाँ हाँ बिल्कुल मैं सही बोल रहा हूँ। देखो हर कोई अगर जुड़ेगा क्लास में तब क्लास बेहतर होगी। हाँ अब कुछ लोग दादा बन के बाद में आएंगे, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, मैं नहीं आ रहा तो मैं तुम्हारा क्या करूँ बताओ। टाइम से जुड़ोगे तो आएगा ना। तो बहुत से बच्चे वेट कर रहे थे, उनके नाम कुछ इस प्रकार से हैं, जैसे कि रितु यादव, हीना साहू, ए के अनूप, सचिन, इरफान अंसारी, हरिकेश यादव, अजय पाल, विकास प्रजापति, आनंद, रोशन, सरवन, प्रिया शर्मा, आराधना कुमारी, नीरज कुमार, संदीप, नाब्या, वर्तिका श्रीवास्तव, बादर खान और अंश यादव, संजय कुमार, संदीप, अश्वनी कुशवाहा, प्रीति विश्वकर्मा, अंकुर विश्वकर्मा, बलराम बॉस और मोहिनी। सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार PVR Study में। तो प्यारे बच्चों, आप लोग जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दीजिए तुरंत, बिल्कुल देर ना करिए, और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, कम से कम तीन चार पाँच व्हाट्सअप ग्रुप में जो आपके पास हो, हाँ किसी भी प्रकार का ग्रुप है उसमें भेज दो, कोई ना कोई तो देखेगा ही। आपका सिर्फ इतना काम है, क्लास को लाइक करना और शेयर करना, बाकी सारी जिम्मेदारी हमारी खोपड़ी पे ला के रख दो, हम उसको लेके धीरे धीरे चलते रहेंगे। हाँ चलो तो जल्दी से फटाफट बिना कुछ बोले बिना देर करे क्लास को तुरंत लाइक करिए, कोई बहाना नहीं चलेगा आज, नहीं कोई बहाना नहीं। चलो सभी आ गए तो रुको मैं इसको लीप पोत देता हूँ पीछे जो लिखा गया है। अभी कुछ बच्चे आ रहे हैं, तो बच्चा ये बताओ साइंस भी तुम लोग पढ़ते हो, पढ़ते हो ना? तो चचा ये बताओ मरकरी का संकेत क्या होता है? <clears throat> मरकरी सुने हो ना? जल्दी बताओ सभी बच्चे, मुझे ये बताओ मरकरी का संकेत क्या होता है भैया? साइंस भी सुबह पढ़ते हो, बाकी तो मैं मैथ शुरू कर रहा हूँ, उसके लिए हैरान नहीं होना।
कौनो बताया अभी तक कि नहीं? हाँ अर्पित गेमर, अनूप, हाँ बेटा जल्दी जल्दी बताओ फटाफट। अंकुर ने सबसे पहले बताया भाई, अंकुर जी बहुत बहुत बधाई हो आपको। गुलाम मोहम्मद, ठीक है मोहम्मद साहब, वेरी गुड। मरकरी का मैंने संकेत पूछा था तुमसे, सिर्फ और सिर्फ सिंबल पूछा था बेटा, क्योंकि मैंने कहा है कि कम से कम तुम नाइन्थ में हो तो तीस तक तो यादें कर लो। परमाणु क्रमांक और उनका जो सिंबल है कम से कम तीस तक तो याद रखो। कन्हैया कुमार गलत है तुम्हारा बेटा। हिमांशु ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग चाचा, गुड इवनिंग। अरे मैं बोलता काहे हूँ ऐसा पता है, क्योंकि इसमें कुछ है हमारे चाचा लोग, वो उसी तरह का बिहेव करते हैं, वो सुनते मेरी एक नहीं, तो मैं इसलिए बोलता हूँ। हाँ चाची लोग भी कुछ हैं, वो भी उसी में लगी रहती हैं, उनको भी नहीं सुनाई पड़ता मेरी बात। तीस तक याद है। आ, अतरुणा सिंह भाई नाम तो आपका प्रीमियम है, कुछ स्पेशल है। मेरा मुंह जो है कई तरफ को टेढ़ होना पड़ता है, इसलिए मैं नहीं बोल पाता हूँ, जिनका आसान है उनका बोल देता हूँ। तो चलो ये सब किनारे करो। एक्सरसाइज 2.5 चल रहा था ना बेटा, एक्सरसाइज 2.5। आ, आज आपका लाइव कौन सा नंबर है? ये लाइव नंबर 25 है कि 24 है भैया हो? आज ये आपका ये लाइव नंबर है चौबीस, twenty four, class ninth N C E R T math, Hindi medium, English medium, Marathi, Urdu, कोनो मीडियम से हो बेटा तुम्हारे लिए है, जाना कहीं नहीं। देखो एक्सरसाइज 2.5 चल रहा था राजा, और एमा ना प्रश्न संख्या चार तक तो लोग कह लिए रहा, बताओ करे पाए रहा कि नहीं? कल पढ़ाए रहे ना। सुनो अब देखो इधर समझो। अनूप बेटा पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, कर लो बच्चा, कर लो, तुम्हें क्या बोलूँ मैं, कर लो दादा कर लो। देखो फोर नंबर का कल हमने कई पार्ट कर लिया था, मतलब कई पार्ट का मतलब मैं वैसे बोल रहा हूँ तीन पार्ट कर लिया था, तीन करा था ना, एक दो तीन जो भी करा था। आ, उसके बाद चार और पाँच में तुमको होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। चार और पाँच तुम होमवर्क करोगे तो बचवा ये छठवां पार्ट जो है थोड़ा डेंजरस है, अरे मेरा तगड़ा लग रहा है देखने में। तो ये छठवां पार्ट मैं तुम्हें आज बताऊंगा। लिखो इसे, one upon four A minus one upon two B और प्लस वन।
आ, दिख रहा है ना तुमको सबको भाई, लग रहा है कि नहीं? इसका हमें क्या करना है, वैल्यू फाइंड करना है। मतलब क्वेश्चन में पढ़ लेता हूँ। अबे जूम ना कर भाई, ना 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 नहीं, मुझे ब्यूटीफुल नहीं दिखाना है, जैसे वैसे दिखने दो मुझे बस। वैसे भी कोई आगे पीछे नहीं है, जैसे हूँ मैं वैसे रहने दो मुझे। देखो इधर समझो, क्वेश्चन कह रहा था उपयुक्त सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का प्रसार कीजिए। मतलब इनका एक्सपेंशन करना है। क्या यूज करना है? आइडेंटिटी यूज करनी है। आइडेंटिटी में तुम्हें बेटा बहुत अच्छे से पढ़ाया हूँ, हाँ समझाया हूँ तुमको रगड़ रगड़ के, लेकिन तुम समझो तब ना। देखो आइडेंटिटी कौन सी है, आइडेंटिटी देखो इधर साइड में। आ, ये फार्मूला तुम पढ़े थे ना बच्चा, x plus y plus z का होल स्क्वायर। बोलो हाँ, बोलो हाँ पढ़े थे। कुछ लोगों को तो अब कान खजुआ रहे, पता नहीं पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे। देखो सुनो, इसका फार्मूला है यक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर और प्लस ये बच्चा देखो यहाँ पे तुम ये चीज़ जान लो, तुम्हें यहाँ पे जो दो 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 तीन बार आएगा ना, तुम्हें उसमें यक्स वाई जेड तीनों यूज करना है बस, क्योंकि कुछ बच्चों को ये सूत्र याद नहीं होता, बड़ा लंबा लगता है। तो बेटा देखो रट के तो याद होगा नहीं, ये ये रट के बिल्कुल नहीं याद होगा, इसे समझो। यक्स वाई जेड इसमें तीन प्राणी शामिल हैं, इसमें तीन प्राणी शामिल हैं, यक्स वाई और जेड। इन्हीं को अलट पलट उलट पलट हेर फेर गचर पचर करके लिखना है बस। अब देखो कैसे, पहले तो तीनों का वर्ग करना है, इनकी सबकी जोड़ी बना दो, मतलब शादी करवा दो तीनों की। तो मैंने वर्ग तो कर दिया सबका, कुछ ज़्यादा ही समझ रहे हो का? अरे थोड़ा समझो। देखो ये मैंने कर दिया। दूसरे में क्या करना है, फिर जब ये तीनों पूरा हो जाए सबका एक एक, यक्स का एक स्क्वायर, वाई का एक स्क्वायर, जेड का एक स्क्वायर, किसी का दो ना करना। हाँ फिर लास्ट में दो आएगा, इसमें होगा बेटा दो यक्स वाई, याद रखना यक्स फिर सीरियल में वाई, तो ये हो जाएगा दो यक्स वाई। देखो अब वाई तक हो गया है, याद रखना वाई तक हो गया। अब बचे हैं अकेले चाचा जेड, लेकिन अकेले तो कुछ होता है नहीं, तुम्हें पता है। तो क्या करेंगे, टू एक्स वाई ना, फिर क्या करेंगे टू वाई जेड, मतलब हम यक्स को छोड़ेंगे वाई को फिर से लेंगे अगले में भी। सूत्र याद करने के लिए तुम्हें जुगाड़ बता रहा हूँ। तो बच्चा ही क्या हो जाएगा टू वाई जेड। हाँ इतना होने के बाद इस पर भी ये कंप्लीट नहीं होगा, नहीं इस पर भी ये कंप्लीट नहीं होगा भैया। ये तो इनका हो गया तैयार यक्स का, ये वाई का हो गया, अभी जेड वाले दादा का बचे हैं, इनका भी तो हिस्सा लगेगा, नहीं तो ये केस कर देंगे जाके। देखो तो ये हो जाएगा टू और जेड, ये सबसे पहले रहेंगे, लेकिन अकेले थोड़ी रहेंगे, मैंने कहा नहीं कि अकेले नहीं रहेंगे। अब यहाँ तो इसके आगे कुछ है नहीं किसी को मिला लें साथ में, ये यहाँ तो आगे झूर जा रहा है, तो ये फिर लौट जाएंगे यहीं यक्स तक, तो इसके साथ में यक्स लग जाता है। अगर ये सूत्र समझोगे बच्चा, समझोगे तो तुम याद कर लोगे, बहुत आसान है। लेकिन अगर राजा तुम रटने को सोचे कि हम रट लेंगे तो आगे गाड़ी फंसने वाली है, ठीक है। हम्म, अनूप बच्चा पढ़ाई कर लो, तुम्हें पाँच मिनट के लिए होल्ड कर दिया गया है, अगली बार तुमको हम लाइफ टाइम के लिए होल्ड कर रहे हैं, ठीक है। सुन रहे हो ना, पढ़ाई कर लो, अच्छी बात है, अच्छी बात है, पढ़ाई कर लो बाबू, कर लो पढ़ाई कर लो, कुछ हो जाएगा। हाँ, ज़िंदगी में कुछ पा जाओगे, पढ़ाई कर लो, माँ बाप का भी नाम रोशन होगा। और हमारा भी कहीं बता देना भूल चूक से कि यहाँ PVRstudy में एक ही पागल चिल्लाता है, वहाँ भी देखता था मैं, तो हमारा भी लोग जान जाएंगे थोड़ा बहुत। चलो ये हो गया रोशन कुमार, देखो बच्चा ये हो गया ना। अब क्या करना है हमें, इनको एक एक को इसमें सेटलमेंट करना है, यक्स की जगह पे, वाई की जगह पे, जेड की जगह पे। लेकिन एक चीज़ तो यहाँ पे तुम ध्यान रखना, वो कौन सा ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना बच्चा कि जो जिसके पहले माइनस है उसका मान माइनस में रखोगे हर जगह। हम्म, यानी बी का जो मान है बेटा वो एक बटा दो बी माइनस में रहेगा, ठीक है। ये चीज़ तो तुम ध्यान से रखना अपने दिमाग में, ठीक। तो ये बताओ तुम सभी हमें पहले फटाफट, यक्स का मान कितना है, जल्दी बोलो। मैं यहाँ पे चाहे तो कहूँ लिखवा दूँ, लिख लो, इसको कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं लिख दे रहा हूँ। लिखो यक्स का मान क्या है, यहाँ से देखो एक बटा चार ए है, वाई का मान क्या है और जेड का मान क्या है, जल्दी जल्दी बोलो, देखो कुछ कोशिश कर लो बेटा। शुभम सिंह पढ़ने आए हो ना, चलो देखो इधर, वाई का मान एक बटा दो है, बी है, लेकिन माइनस में है इसलिए माइनस जरूर लगाना, ये बात अपने खोपड़ी में जेहन में बसा लो। सी का मान राजा देखो अकेले वन है, क्या है, वन है, बस हो गया। मतलब हमने ए बी सी के मान पकड़ लिए, यहाँ ला ला के इनको पटक पटक के लगा डालो। चलो तो यहाँ पे मान रखने से कोई मतलब है नहीं, क्योंकि जो कुछ निकलेगा इधर ही निकलेगा। तो यक्स का मान रखो एक बटा चार ए और इसका होल स्क्वायर। देखो एक चीज़ यहाँ और समझो, यहाँ धैर्य और साहस बना के रखना है, मान रखते समय बिल्कुल लूज पूज नहीं करना है। अगर तुम इसको टेढ़ा मेढ़ा लिखे कचर पचर करे तो ये सब एक कम मिल जाएगा, ये खिचड़ी हो जाएगा, फिर तुम समझ ना पाओगे करना क्या है। इसलिए इसे साफ साफ लिखना, क्लियर, कि भैया ये चाचा तो हाँ हिस्सा है, ये फलाने दादा क्या है, ये मजलका क्या है, ये उनका है, हर किसी के नीचे एक एक, ध्यान से स्पष्ट। देखो इसका हो गया वाई, वाई का मान कितना है बताओ, वाई का मान ये है ना माइनस एक बटा दो बी, तो बेटा ये हो जाएंगे वाई का मान माइनस एक बटा दो बी होल स्क्वायर। जेड का मान कितना है भाई, जेड का मान कितना है, यहाँ देखो वन है, ठीक है, ये वन का होल स्क्वायर। तो देखो अभी अभी मैंने सिर्फ इतने मान रखे हैं, यक्स का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर और जेड का स्क्वायर। अभी ये तीनों झूर झार बैठे हैं, इनका एक भी मान रखा नहीं गया है। लेकिन यहाँ की सिचुएशन देख के ऐसा लग रहा है, हाँ ऐसा लग रहा है कि बेटा ये उधर अगर तीनों का मान रखूँगा तो आएगा नहीं, जगह नहीं है। हमारे पास बहुत बड़ी जगह है, कि कैमरा में गिर रहा है उधर ही ले चलना पड़ेगा। तो चलो मैं ले चलता हूँ, पहले जहाँ बचा वहाँ तक रख देता हूँ तब। अब हम यहाँ पे दो एक्स वाई में मान रखेंगे, ध्यान देना दो एक्स वाई के पहले प्लस है तो प्लस लगाया दो यक्स, ध्यान देना मैं ये मान रख रहा हूँ टू एक्स वाई, बहुत ध्यान से देखो बच्चा तभी समझ में आएगा, नहीं भूल जाओगे। यक्स का मान कितना है, कोई बताए एनीवन, यक्स का मान कितना है? अबे पागल नहीं तो ये लिखा नहीं था पहले से, हाँ एक बटा चार ए है ना, चल देख लो भाई, देख लो देख लो देख लो, एक बटा चार ए। वाई का मान कितना है, वाई का मान कितना है, ये यहाँ पहले लिख दिया हूँ इसलिए, माइनस एक बटा दो बी। इनको कोष्टक में रखना अभी, अभी ये नए नए हैं। अब यहाँ पे अगर तुम ध्यान दो तो बच्चा मैंने इसमें दो एक्स वाई का मान रखा है, अभी ये दोनों कुंवारे बचे हैं, इनकी भी करवा दो भाई कहीं से। चलो देखो समझो, थोड़ा कैमरा मुझे इधर करना पड़ेगा भाई, कैमरा वाले कहाँ को गया आज लग रहा है मुझे कहीं। चलो मैं खुद ही कर लेता हूँ, ये लो हो गया। अब तो आपको ज़्यादा चौड़ा दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? तो मान तो मैंने सब बता दिए हैं कौन किसका है, अब इससे कोई मतलब है नहीं, किनारे से सारा मान रखना है। देखो अगर समझ समझ के बच्चा पढ़ोगे ईमानदारी से, धीरे धीरे तो सब समझ में आएगा। अगर तुम भागम भाग आए और चले गए तो फिर जाओ। मोनिका रानी गुड इवनिंग, बिल्कुल बहुत अच्छे हैं, बस आप ही की कमी थी इस क्लास में, और आप आ गई हैं तो फिर अब ये क्लास रुकने वाली है नहीं। इतना हो गया। अब प्लस दो वाई जेड, तो भैया दो को तो ऐसे दो रख लो। वाई का मान कितना है, वाई का मान अभी अभी मैंने तुम्हें बताया था, मैं फिर नहीं बताने वाला हूँ। वाई का मान ये है माइनस एक बटा दो बी, ये हो जाएगा माइनस एक बटा दो बी। समझते चलो, उधर देखो जगह छूट जा रही है अब। आ, मैं कहाँ दिखाऊँ तुम्हें, हाँ रुको मैं थोड़ा और उधर करता हूँ। देखो यहाँ पे एडजस्ट करना बहुत बड़ी बात है, या तो मैं डबल लाइन में लिखूँ, लेकिन मैं डबल लाइन में लिखने वाला हूँ नहीं। चलो सारा मान रख के मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, थोड़ा इसे आ, दूरी कर दो भाई, जूम आउट कर दो थोड़ा। ये लो, जो भी दिखेगा तुम देख लो आज सब कुछ, लेकिन समझो।
ठीक है, चलो। तो भैया मैंने दो एक्स वाई का सारा मान रख लिया था, ये इतना बन गया था। हाँ ये दो एक्स वाई वाला इतना बन गया था। उसके बाद में मैंने क्या किया था, उसके बाद में मैंने ये टू वाई जेड का मान रख रहा हूँ। टू का तो टू ही रहेगा, वाई का मान एक बटा दो बी माइनस में, जेड का मान बाबू देखो वन है अकेले, तो ये हो जाएगा वन। लेकिन अब इसके आगे लिखना संभव नहीं है, उसके आगे लिखना संभव नहीं है। तो देखो चाचा जो ये गुणा का चिन्ह है याद रखना, तो जो टू जेड एक्स है ना, इसका मान हम नीचे रख देंगे दूसरी लाइन में, तो प्लस ये टू और जेड, जेड का मान वन है, यक्स, यक्स का मान इधर साइड में तुम्हें दिख रहा है वन अपान फोर ए। इतनी ही मुख्य मेहनत थी इस क्वेश्चन में। देखो कितना भी टाइम लग जाए बच्चा, लेकिन अगर तुम एक बार समझ लिए ना बहुत मज़ा आएगी। जितने बच्चे जुड़े हैं सभी इस क्लास को लाइक कर दें, उत्तर आ गया है, बस मैं लिखने वाला हूँ, जल्दी कर दें बाबू। देखो आप लोग को लाइक करना चाहिए, आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है, अपनी जिम्मेदारी को आप समझते चलो, फटाफट क्लास को लाइक कर दो बहुत जल्दी। चलो तो भैया यहाँ पे हम फाइनल आंसर लिखेंगे, इनको पीछे को खींचेंगे क्योंकि जगह हमारे पास कम है, उधर कम पड़ जाती है, तो थोड़ा यहाँ से हम लिखेंगे एक बटा चार ए, मतलब तुम जान रहे हो स्क्वायर करने पे हो जाएगा बेटा एक बटा सोलह ए का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि हमें बचपन से सिखाया गया कि फोर का स्क्वायर ये बड़के चाचा होते हैं, ठीक है, समझ गए ना। चलो देखो अगर भागम भाग करोगे तो कुछ नहीं होने वाला, प्यार से समझोगे भाई, प्यार से तो फिर बहुत कुछ हो जाता है, तो बस वैसे समझो। अब ये प्लस, ये देखो स्क्वायर है एक बटा दो बी, बेटा अगर इसका स्क्वायर करोगे तो तुम्हें पता है ये हो जाएगा एक बटा चार बी का स्क्वायर, वन का स्क्वायर मतलब ये वन हो जाएगा भाई, स्क्वायर करोगे तब भी ये वन ही हो जाएगा। अब ये इतना हो गया डन, याद रखना जितना मैंने खींचा इतना क्या हो गया, डन हो गया। अब बच्चा हमें इनको एक एक को करना है, नहीं समझ में आ जाएगा बिल्कुल टेंशन न लेना, बोल देना कि नहीं आ रहा है, बिल्कुल बोल देना। देखो ये दो ऊपर है मतलब अंश में है, ये दो हर में है, तो बेटा यहाँ पर अगर तुम ध्यान से देखो ये थोड़ा कठिन है बच्चा, इसलिए कुछ बच्चे भाग जाएंगे, मुझे पता है, वो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि उनको पढ़ना है नहीं। इसमें थोड़ा तुम्हें दिमाग लगाना पड़ेगा, नाइन्थ में पहुँचे हो, mathematics लिए हो, साइंस कैटेगरी के स्टूडेंट कहलाते हो, तो दिमाग एक्स्ट्रा रखते होगे ना, उसको लगाना है। देखो यहाँ तुम्हें दो से दो काट देना है, कैंसिल कर देना है। हाँ अब देखो यहाँ पे माइनस चिन्ह है, माइनस है ना, और यहाँ पर बच्चा प्लस है। ना समझ में आएगा, वीडियो को तीन बार देखोगे, चार बार देखोगे, अभी क्लास खत्म हो जाएगी, पक्का आ जाएगा। भाई ऑफलाइन क्लास तो है नहीं कि एक बार काम खत्म हो गया, दो तीन चार बार देखो ना, दो तीन चार बार देखो पक्का आ जाएगा। तो ये माइनस यहाँ पे देखो प्लस है, यहाँ पे माइनस है, तो बच्चा प्लस माइनस क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। तो यहाँ का जो चिन्ह बनेगा तुम्हारा फाइनल में वो माइनस बनेगा। क्या बनेगा, माइनस। हमने एक दो से दो तो काट दिया, अब ये चार बचा है और ये ए है और ये बी है, तो ये हो जाएगा बच्चा ए बी अपान फोर। क्यों ये सही है या कहीं इसमें भी कुछ भूल चूक हो रही है? हाँ कट जा, तुम भी कट जा, तुम भी कट जा। या फिर एक काम और कर सकते हो तुम, वो क्या है, चाहे जैसे डायरेक्ट ना लिखो, क्योंकि मैंने यहाँ डायरेक्ट नहीं लिखा है, तो ये चार के ऊपर वन लिख लो और ए बी साइड में रख दो अभी, क्योंकि मैंने यहाँ पे भी इधर ऐसे किया ना। अब समझो, अब समझो, अब ये तो हमारा इतना हो गया। देखो जितना करते जाओ उतना घेरते जाओ, जितना करते जाओ उतना घेरते जाओ, जिससे तुम्हें कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है बच्चा, समझ रहे हो ना बाबू? देखो अब ये इतना देखो, इतना, इसमें अगर तुम ध्यान दो तो ये जो दो है, इस दो से ये दो कट जाएगा और हमारा चिन्ह यहाँ माइनस है, यहाँ पे बेटा प्लस है, तो प्लस माइनस फाइनल में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और सब कट पिट जाएगा, अकेले बी बचेगा। क्या बचेगा, अकेले बी बचेगा। उसे बी भी मत बोलना लेकिन नहीं, क्योंकि दो बी होती तब बी भी बनता, अकेले बी। अब नीचे वाले में आ जाओ, फाइनल। देखो ये दो है गुणे वन है और फिर गुणा का चिन्ह एक बटा फोर है। इसका मतलब है बच्चा कि जो दो है ये अंश में है, ये जो फोर है ये हर में है। कहने का मतलब इनका ऐसा रिलेशन बन रहा है, ये ऊपर नीचे वाला। तब ये कटेंगे तो कितना आएगा, एक बटा दो आएगा। कितना आएगा, वन अपान टू आएगा। देखो मैं एक एक पॉइंट समझाऊंगा, हमारी भरपूर कोशिश होगी कि जो एकदम गधा से गधा लड़का है ना, वो का भी समझ में आ जाए। अब लेकिन तुम उससे बड़े खच्चर हो तो फिर अलग बात है। तो चलो ये तुम्हारा कट जाएगा, दो आएगा, तो ये चिन्ह यहाँ पे प्लस है तो प्लस ही रहेगा, क्योंकि कोई चिन्ह बदलने का यहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है। तो ये बचेगा एक बटा दो और ए। देखो बचवा ये इतना आंसर तो हो गया, लेकिन इसे थोड़ा सा और हम सुंदर बनाएंगे। आ, वैसे ऐसे भी छोड़ सकते हो, कोई गलत नहीं है, लेकिन इसमें थोड़ी गुंजाइश है जो हम कर सकते हैं अभी, वो मैं करूँगा जल्दी से। देखो इधर स्क्रीनशॉट ले लो करना चाहो तो, इतना भी सही है, इसमें कुछ गलत नहीं है ज़्यादा। हाँ देखो समझो, अखिलेश कुमारी पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो भैया। आराधना कुमारी दीपक ब्रो को बाद में देखना, पहले इधर है देख लो, हमें भी देख लो कुछ देर, देखो इधर चलो।
ये आपका इसमें मल्टीपल होगा तो फाइनल में इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, ए का स्क्वायर अपान सिक्सटीन प्लस ये बी का स्क्वायर अपान फोर और प्लस वन माइनस ये ए बी अपान फोर और माइनस बी और प्लस ए अपान टू। देखो दोनों आंसर लिख सकते हो आप, ऊपर वाला भी लिख सकते हो नीचे वाला भी लिख सकते हो। अब 2.5 का 4 का 6 पार्ट है, मैं इसे देख लेता हूँ। 2.5 का 4 का 6 पार्ट, हाँ ठीक है, चलो इतना आ रहा है ना। मनोज आ रहा है कुछ समझ में? गोरख साहनी बच्चा का है मुंह बना रहा है, काला क्यों कर रहा है भाई? हाँ स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, इसका मैं मिटाता हूँ, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, देर ना करो। देखो खाली मन शैतान का अड्डा होता है बेटा, वो मैंने खुद अनुभव किया है। दिमाग खाली रहेगा बहुत कुछ याद आता है। हम्म, बीते हुए गुजरे हुए कल याद आते हैं, बहुत कुछ चीज़ें याद आती हैं अच्छी बुरी। इसलिए माइंड को हमेशा बिजी रखो अपने अच्छे काम में, प्रोजेक्ट अपना बना के रखो कि मुझे इसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, कि दिमाग साले को टाइम ही ना मिले कुछ सोचने का कि हाँ ऐसा कैसे हुआ वैसा कैसे हुआ। समझ रहे हो ना कि नहीं समझ रहे हो? ये चीज़ ध्यान देना, अभी तुम्हारी लाइफ आगे बहुत ज़्यादा जाने वाली, इसलिए बता रहा हूँ। मिटाऊँ, इरेज करने वाला हूँ, जल्दी करो, जल्दी करो भाई। अमन राज बेटा रिक्वेस्ट बाद में भेजना, पढ़ लो बाबू, पढ़ लो गधा, पढ़ लो खच्चर, पढ़ लो। तो ये आपका 4 नंबर क्वेश्चन हो गया बच्चा। मैं थोड़ा सा मिटाया हूँ, जो लिख रहे हैं वो लिख लें, वैसे तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो मेरी मानो तो अच्छा रहेगा। पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं। आप पढ़ रहे हैं कक्षा 9 की NCERT mathematics, चैप्टर चल रहा है 2.5, एक्सरसाइज 2.5 चल रहा है क्लास 9th की NCERT mathematics में। 2.5 में क्वेश्चन नंबर 4 तक हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 5 में हम लोग चल रहे हैं। देखो इधर समझो, हाँ बहुत कुछ सोचते हैं भाई, बहुत कुछ हो रहा है इस समय लाइफ में, तो सोचना पड़ता है, टाइम भी हो गया, उम्र भी हो गई। चलो देखो समझो, क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्या कह रहा है? कह रहा है गुणनखंड कीजिए, गुणनखंड कीजिए, यानी अब तक भैया वो बाप से बेटवा प्राप्त करना था, ऐसा समझ लो, पिता से पुत्र की प्राप्ति करनी थी, अब पुत्र से पिता की प्राप्ति करनी है।
कहोगे ये कौन उल्टा सवाल है भाई, कहीं पुत्र से पिता पैदा होगा का? हाँ, पैदा नहीं होगा लेकिन खोजा जा सकता है। जैसे मान लो हम आप लोगों को पढ़ाते हैं, हाँ, तो आप जानना चाहो कि भैया हमारे पिताजी कौन हैं, तो आप हमारे गांव मोहल्ला गली मोहल्ला आओगे या देश समाज में, तो हमारे बारे में पूछोगे भाई फलाने के पापा कौन है, तो लोग बताएंगे तुम्हें, पहुंच जाओगे ना, समझ रहे हो ना, मतलब हमारे माध्यम से पहुंच जाओगे। तो कहने का कुछ ऐसा ही इस क्वेश्चन में है कि इसमें जो विस्तृत फॉर्म है वो दिया है। अभी जो पढ़े हो ये शॉर्ट फॉर्म दिया था, इसको विस्तार करना था, इसमें शॉर्ट फॉर्म का विस्तार करना था। लेकिन बेटा जो आप पढ़ने चल रहे हो उसका विस्तृत फॉर्म दिया है, उसका विस्तृत फॉर्म दिया है, उसको शॉर्ट फॉर्म में तुम्हें बदलना है। क्वेश्चन देखो सभी बच्चे, ये बताओ, सभी बच्चे ये बताओ, क्या आप लोग NCERT बुक लिए हो? NCERT वाली किताब लिए हो कि नहीं? हम्म, लिए हो ना भैया? चलो ठीक है, लिए हो तो। मनोज यादव, आदि त्रिपाठी, अंश यादव, रोशन, मुकेश परमार, बेटा कुछ समझ समझ में आ रहा है ना? हम्म, एस यू राजपूत, नाम तो तुम्हारा कुछ सम्माननीय है लेकिन तुम्हारा काम गड़बड़ है। हाँ देखो इधर, इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है ऐसे है, फोर एक्स का square plus nine Y square plus सोलह जेड का स्क्वायर, सिक्सटीन जेड का स्क्वायर प्लस बारह एक्स वाई माइनस चौबीस वाई जेड और प्लस सोलह एक्स वाई। इनको क्या करना है, गुणनखंड ज्ञात करना है। देखो थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा बेटा इसमें, इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है, एकदम थोड़ा सा। तो चलें क्यों ना लगा लें हम लोग। देखो इसका जो विस्तृत फॉर्म है वो दिया है, इसको हमें क्या करना है, विस्तृत फॉर्म से शॉर्ट फॉर्म में चेंज करना है। तो ठीक है, कोई दिक्कत हैरानी परेशानी की बात है नहीं, हम कर लेंगे। हाँ चल भैया आ जा इधर, ठीक है चलो। अब इनको फैलाना नहीं है, बटोरना है।
आ, समझो, इधर समझो, फलाने आओ इधर आओ। देखो ये ए का स्क्वायर है, आ, अभी सूत्र हम एक्स वाई के रूप में बताए थे ना, तो ये एक्स का स्क्वायर है, ये वाई का स्क्वायर है, ये जेड का स्क्वायर है, ये टू एक्स वाई है, ये टू वाई जेड है और ये टू जेड एक्स है। समझ में आया ना? विक्रम विश्वास, अनूप बल, ए के अनूप, बलराज बॉस, नीरज, हीना, लल्लन यादव, जितेंद्र सिंह। भाई जितेंद्र ने बहुत अच्छी कोशिश किया, वेरी गुड। चलो देखो इधर समझो तो बच्चा एक चीज़ समझो यहाँ से तुम, आ, ये फार्मूला तो तुम सब जानते हो, यक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर इक्वल टू, अरे इक्वल इक्वल नहीं होता यार, ये भी तो प्लस में होता है ना, ये two x y plus two z x y y z और टू जेड एक्स। ये सर्वसमिका तुम सब जानते हो कि नहीं जानते हो ना चाचा? इतना के बराबर होती है, कितना की, यक्स वाई जेड का होल स्क्वायर। बोलो ये सर्वसमिका जानते हो तो बोलो हाँ जानते हो। अखंड प्रताप बताओ जानते हो भैया? मोनू सिंह, विजय भिंड, आकाश राय, हाँ ठीक है आकाश, बहुत अच्छे। तो इसी तर्ज पे आप ये समझो कि इसका विकसित रूप ये दिया है, इसे हमें पीछे खींचना है, यानी दो यक्स इस आ, मैं ऐसे बात करूं तो तुम्हें इसका सबका वर्गमूल निकालना है। तुम्हें क्या करना बेटा, इसका वर्गमूल निकालना है राजा, हाँ ये स्क्वायर में है, इसका वर्गमूल निकालना है। तो भैया सीधी सी बात है, इसका दो चार का वर्गमूल दो आ जाएगा, यक्स स्क्वायर का जब वर्गमूल करोगे तो यक्स आएगा, यानी दो यक्स मिलेगा, और जो मिलेगा बच्चा उसका वर्ग कर देना है, यानी फाइनल में हमें यहाँ लिखना है ये दो एक्स इसका होल स्क्वायर। बोलो इतना समझ में आया कुछ? देखो भाई क्लास नाइन पढ़ रहे हो बेटा, क्लास नाइन में पढ़ रहे हो ना, तो और mathematics पढ़ रहे हो, गांव में बड़ा मान सम्मान होगा भाई, फलानवा का लड़कवा साइंस पढ़ता है, हाँ अब फलानवा के लड़कवा के क्या कंडीशन है mathematics में, वो फलानिया के बारे में सोच रहा है, तो फिर ऐसे ना पढ़ पाओगे। हम्म, तो जो मान सम्मान है ना उसको बनाए रखो, पढ़ो इधर ध्यान से, दिमाग लगाओ, एक बार ना समझ में आए दोबारा देखो, दोबारा ना आए तिबारा देखो, हाँ देखने की चीज़ है, देखते रहो, बार बार देखो वीडियो को, कई बार देखो, आएगा। तो ये तुम्हें समझ में आ गया? हाँ अब देखो यहाँ पे।
एनसीईआरटी का फुल फॉर्म कौन पूछ रहा है बेटा? देखो एन मतलब होता है नेशनल, नेशनल और आगे council of research, national council of educational research and training, ठीक है, national council of educational research and training. तुम्हारी बुक में पीछे लिखा होगा, देख लो, हिंदी में लिखा होगा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान परिषद, ठीक है। चलो देखो, आ, तो ये हो गया। अब नौ एक नाइन वाई स्क्वायर का वर्गमूल करोगे बेटा तो तीन वाई आएगा, तो तीन वाई का स्क्वायर। सोलह जेड स्क्वायर का वर्गमूल करोगे तो क्या आएगा, चार और जेड का स्क्वायर, ठीक है, बारह x y, twelve x y. देखो अब अगर तुमको यक्स वाई जेड का मान मिल गया तो तुम इसको खुद बना सकते हो। व्हाट्सअप यादव, हाँ चलो देखो ठीक है, इसलिए कहा ना कि दिमाग को हमेशा बिजी रखो, वरना ये ज़िंदगी में बहुत कुछ घटता रहता है, और वो घटनाएँ अगर आपके माइंड में आएंगी तो आपका काम कुछ नहीं होने वाला है। अंदर इंसान के बहुत बड़ा सागर होता है जो समाज के सामने नहीं दिखता है, है ना, दबा के रखता है, चेहरे पे कुछ और दिखता है, अंदर में कुछ और होता है। समझो यहाँ फ़िलहाल मैं जो बात कर रहा हूँ, इनमें से कुछ लोग ऐसे होंगे वो समझ गए होंगे। देखो बेटा इरफान अंसारी अभी नहीं हुई तो ये हाल है, हो जाएगी तो क्या होगा। देखो इधर ये ट्वेल्व है ना, तो ट्वेल्व को क्या लिख सकते हो, टू। आ, मैं बता क्या रहा हूँ, यहाँ देखो, ये मैंने जिसको घेरा है इसको देख रहे हो ना, इसको देख रहे हो ना। देखो हमने यक्स का, वाई का और जेड का, यक्स वाई जेड तीनों सबके मान रखे हैं ये। अब हमें दो एक्स वाई क्या करने हैं, दो एक्स वाई इनके क्या करना है, मतलब इनके फॉर्म में इसको एक्सपेंड करना है। तो भाई कैसे मैं तुम्हें बताऊं, देखो इधर समझो, हाँ ठीक है ओके, देखो इधर समझो, जैसे मान लो बारह है ना, तो इसको हम गुणनखंड करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा तीन, बोलो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना। तो हमें क्या करना है, इस ट्वेल्व को ऐसे ही एक्सपेंड करना है, मतलब इसका गुणनखंड करना है।
समझ रहे हो ना बच्चा? जैसे बारह को मैंने लिख दिया, दो गुणे दो, ये तीन जो भी लिखा है ऐसे ही करना है। तो बच्चा देखो एक दो तो फार्मूला में होता है, ये तो कंफर्म है, ये दो तो मैंने लिख दिया सूत्र वाला। बाकी यक्स और वाई का मान रखना है आपको, बस यक्स और वाई का मान रखना है। तो राजा देखो यक्स का मान दो आया था और बाबू देखो ये वाई का मान कितना आया था, तीन आया था। अरे साथ में वाई भी है, इसमें यक्स है, वो मत भूलना। तो समझो, तो यहाँ पे यक्स का मान मैं रखूँगा दो यक्स और वाई का मान मैं रखूँगा तीन वाई। लेकिन एक बात ध्यान देना, ये औकात से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि जो तुम सारा मान रखे हो इन सब का गुणा करो तो बारह से ज़्यादा ना हो। हाँ, नहीं तो पता चले कुछ भी रख दो, यहाँ पे ट्वेल्व रहे, इसका मान अट्ठाईस हो जाए, मतलब उससे ज़्यादा ना हो। तो सभी बच्चे मुझे ये बताओ क्या ये सही है? बोलो हाँ या नहीं। क्या इनका गुणा करने पे बारह एक्स वाई आएगा कि नहीं आएगा? धर्मावती, हाँ आएगा। ये नीचे तो मैं सूत्र लग ये लिखा हूँ तुमको समझाने के लिए, बाकी सारी कहानी तो ऊपर हो रही है। अंकुर राजा पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो। हम्म, सब हैं इसमें, बाबू भी हैं, चाचा भी हैं, दादा दादी सब हैं। देखो आएगा ना तो ठीक है। अब हम दूसरे पे चलते हैं। इधर दिख तो रहा है ना, माइनस दो। देखो फार्मूला वाला दो मैंने रखा है बस, केवल सूत्र वाला मैंने दो रखा है। इसका काम हो गया। अब हम इनको पकड़ रहे हैं, अब इनको जो कुछ हो सकेगा करेंगे, इनकी सेवा पाती। देखो ये दो तो सूत्र वाला था, मैंने लिख दिया। अब बेटा वाई का मान रखो और जेड का, और वाई और जेड का रखने के बाद गुणा करके देखना कि चौबीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वाई और जेड का रखने के बाद देखो कि चौबीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो वाई का मान क्या है, तीन वाई है। जेड का मान क्या है, फोर जेड है। भाई अभी अभी मैंने सब ये करा है, तुमको दिख ही रहा है, अब इसमें मैं क्या बताऊं। देखो यार साइंस के स्टूडेंटों में बार बार बता रहा हूँ, अगर नहीं समझ में आ रहा क्लास को बार बार देखो। ये लाइव ख़त्म होने के बाद वीडियो यूट्यूब पे रहेगा, अगर तुम क्लास को लाइक किए रहोगे तब। तीन बार देखो, चार बार देखो, पांच बार देखो, चाहे जितनी बार देखो, जितने ज़्यादा बार देखोगे उतना बेहतर तुम्हें समझ में आएगा। ठीक है, चलो इतना हो गया, आगे बढ़ते हैं। ये बात अपने दिमाग में रखो ध्यान से।
ठीक है, चलो आप समझो, इतना हो गया। अब हमें अभी एक और रखना है, लास्ट में रखना है, वो क्या है, हमने इन इनका इनका मान रख लिया, इनका काम सारा हो ही गया था, अभी ये बचा है अकेले, बस इसका मान रखना है। तो भैया चलो इसको भी रख लेते हैं, ऊपर साइड में, यहाँ नीचे जगह है, आगे तो जगह है नहीं, इसके आगे तो जगह है नहीं, तो मैं नीचे थोड़ा इसका लिख लूँगा। चिन्ह कौन सा लगेगा, प्लस का लगेगा। अच्छा ये चिन्ह कैसे डिसाइड होगा भैया? हाँ एक चीज़ यहाँ समझो, यहाँ थोड़ा गलती है अभी, यहाँ थोड़ा गलती क्या है पहले समझते हैं। देखो मतलब कुछ तुम्हें बदलना नहीं, केवल चिन्ह की गलती है, ध्यान से समझो, ध्यान से समझो कैसे। आप ये देखो, यहाँ इसके सामने प्लस है ना, इसके सामने प्लस है, इसके सामने भी प्लस है, क्योंकि ये सभी वर्ग के रूप में लिखे गए इसलिए वो माइनस था फिर भी प्लस हो गया। इसमें देखो बच्चा बारह एक्स वाई है, यानी इसमें यक्स का भी मान शामिल है, वाई का भी मान शामिल है, फिर भी ये प्लस में है। यानी यहाँ से हम ये कह सकते हैं, यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि यक्स और वाई दोनों की वैल्यू पॉजिटिव रखी गई होगी, दोनों का मान प्लस में रखा गया था तभी ये क्या है, प्लस में है। यहाँ थोड़ा सोचना पड़ेगा पीछे। यहाँ पर देखो चौबीस या वाई जेड है, चौबीस वाई जेड है बच्चा। यहाँ पे हमें ये समझ में आ रहा कि जो वाई है वो तो प्लस में है, क्योंकि अगर वाई माइनस में होता तो यहाँ भी माइनस में रहता, वाई अगर माइनस होता तो ये भी माइनस कर दिया होता। यानी यहाँ पे जो जेड है वो माइनस में था, इसका मतलब क्या है, जो जेड था वो माइनस में था। यानी बच्चा ये जो मान तुम फोर जेड रखे हो ना, ये यही रहेगा, लेकिन ये कोष्ठक के अंदर माइनस में रहेगा, याद रखना। ये ये माइनस का फोर जेड का स्क्वायर, इसे ध्यान दो, माइनस का फोर जेड का स्क्वायर होगा, ठीक है भाई। अन, अंश राज और कौन कौन ये उतापात मचा रहा है, इसे ब्लॉक करो फटाफट तो। हाँ सभी फटाफट इनको ब्लॉक करो जो फालतू के लोग कमेंट कर रहे हैं। भाई टेक्निकल टीम वाले तुम लोग क्या कर रहे हो? हाँ बेटा तुम केवल निमंत्रण के लिए बैठे हो का? हाँ फटाफट ब्लॉक करो इनको, सबको ब्लॉक करो, जिनको नहीं पढ़ना उन्हें करो। देखो ये ठीक है, तो ये माइनस फोर जेड का स्क्वायर, अब जहाँ जहाँ तुमने जेड का मान रखा वहाँ वहाँ माइनस में रखोगे, याद रखना। तो बच्चा क्या होगा, ये ये चिन्ह तो तुम प्लस लगाओगे क्योंकि सूत्र है इसलिए प्लस में लगाओगे, हाँ, लेकिन ये माइन क्या होगा, माइनस फोर जेड।
यहाँ पे हर जगह फर जो मेन मेन चिन्ह है, जैसे देखो ये मेन चिन्ह है, ये है, ये है, ये है, ये है और उसके बाद नहीं है। तो ये सारे चिन्ह मुख्य मुख्य प्लस में लगाओगे, अंदर के जो कंटेंट है उन्हें माइनस प्लस करते जाओगे, फाइनल करोगे तो उसी अकॉर्डिंग डिसाइड कर दोगे, ठीक है। तो जहाँ जहाँ जेड का मान रखा है वो क्या है, माइनस है। अब हम इसका मान रखेंगे टू इंटू जेड। जेड का मान क्या है पहले बताओ, चल ये जो बातचीत कर रहा है ये बता, जेड का मान क्या है, जल्दी बताओ फटाफट, देर ना करो। जेड का मान क्या है गधों, बोलो जल्दी, पाँच घंटा मत लगाओ, मैं इसको मिटा रहा हूँ नीचे वाला। हरिकेश यादव, हाँ ये हीना नाम बड़ा फेमस हो रहा है, मैं इसको भी हिनाता हूँ, रुको। और एक कौन है ये, अंकुर, हाँ वर्तिका श्रीवास्तव, बहुत अच्छे वर्तिका, वेरी गुड। उजमा, नहीं नहीं जेड का मान स्क्वायर में नहीं, आपको माइनस फोर जेड रखना है बस। देखो जो पढ़ रहे हैं उन्हें समझ में आ रहा है, जो यहाँ पे वैसे आए हैं भगवान भरोसे, उनके भगवान है मलिका वहाँ है। माइनस फोर जेड, ठीक है। और यक्स का मान क्या है, यहाँ से तुमने देखा था, यक्स का मान है बच्चा दो यक्स। अब मैं इसको मिटा दूंगा नीचे वाला फार्मूला जिस पर मैंने इसको रख करके किया था। गीता जितेंद्र, आशीष यदुवंशी, पॉलिटिक्स गर्ल, भाई नाम अजीब अजीब सा है, गौरव, शुभम यादव। अच्छा बताओ समझ में आ रहा है? देखो जो तो दिल से समझ रहा है और क्लास में शुरू से जुड़ा है उसे तो आएगा, और जो अभी अभी आया है इधर उधर बकचती कर रहा है, यहाँ पे क्या बोलते हैं उसे, बातचीत जिसे बकैती बोलते हैं, हाँ बकैती कर रहा है उसे ना आएगा। हम्म, तो बातचीत ना करो, समझो। अब बच्चा ये सब जितना हमने एक्सपेंड किया है, मैंने अभी बताया था ना कि अब तक जो मैंने पिछले सवाल में किया था वो क्वेश्चन से आंसर लाया था, यानी पिताजी से लड़कन की खोज हुई थी, भाई फलाने कितना लड़का है, हाँ? लेकिन एम ए का है, एम ए आंसर से क्वेश्चन लाना है, यानी लड़कों के माध्यम से पिताजी की खोज करना है। ये तुम्हें समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा समझ में? हम्म, तो ये था। तो अब हम क्या करेंगे, इसका आंसर एक लाइन में आएगा, सब में से एक एक ले लेंगे, ये दो एक्स और ये क्या हो जाएगा बच्चा तीन का वाई। भैया जेड माइनस में आएगा कि नहीं? भाई जेड माइनस में आएगा क्योंकि जेड का मान माइनस में है, तो माइनस का फोर जेड, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। अब कैसे हो जाएगा मैंने बताने वाला हूँ, अभी तक मैं तुम्हें यही समझा रहा था। ये तुम्हारा एक आंसर हो गया, चाहे तो तुम इसको आंसर लिख दो बच्चा, या फिर राजा तुम इसका होल स्क्वायर है तो तुम इसे ऐसे भी कर सकते हो, थोड़ा और एक्सपेंड कर सकते हो। ये।
अगर स्क्वायर है तो तुम इसे ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी तुम्हारा आंसर हो सकता है, चाहे ये चाहे ये, दोनों में से कोई भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा अच्छे से करना है तो इसको नीचे वाला लिखो। अमन raj बेटा अपनी मम्मी से पूछो एक बार, पूछो उन्होंने देखा है कि नहीं जो तुम बोल रहे हो। हम्म, पूछ के मुझे कल बताना। वैसे तुम्हारा कमेंट कोई और नहीं देख पा रहा है, हाइड हो रहा है, और मैं चाहता भी नहीं कोई और देखे। हाँ, पूछ के मुझे बताना कल। हाँ, कुछ ऐसे नाजायज़ औलाद हैं जो पैदा हो गए गलती से, गलती मतलब इनके माँ बाप ने किया, झेले पूरी दुनिया। कमाल की बात है, क्या किया जाए इन्हें, क्या करोगे। लिख लो इसको, हो गया आपका ये क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट हो गया। हम्म, क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट हो गया। इसका सेकंड, थर्ड और फोर पार्ट कितने बच्चे कर लेंगे, जल्दी बोलो यस। सभी बच्चे बोलो यस। क्या आप इसके बचे हुए पार्ट कर लेंगे? हाँ भाई सच बोल रहा हूँ मैं, गलती दो लोग कर रहे हैं और जेल पूरी दुनिया रही है। अब ये ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, हर किसी को परेशान करेंगे, लोग इनके माँ बाप को ही गरियाएंगे। हाँ, क्योंकि गलती तो उन्होंने किया तभी आए, तो क्या करोगे अब आगे? क्या आप क्लास का टाइम जानते हो? क्या आप क्लास का टाइम जानते हो? बोलो। सुबह सात बजे साइंस होता है, सुबह सात बजे का होता है, साइंस होता है। हाँ एक काम करते हैं, आ, वो क्या है, मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको, देखो कम्युनिटी में कमेंट बॉक्स में, उसमें तुम यस या नो करो। जो क्लास का टाइम जानता है वो बोले यस। जानते हो बच्चा? सभी जानते हो? ठीक है बेटा, देखो क्लास का जो समय है वो mathematics का शाम को सात बजे से शुरू होता है, ख़त्म होने का कुछ कहा नहीं जा सकता, जैसे मूड रहेगा, जैसे टॉपिक रहेगा, जैसे नालायक बच्चे जुड़ेंगे उसी आधार पे होता है। मतलब चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट, एक घंटा, आधा घंटा कैसे भी होता है, लेकिन शाम सात बजे होता है। अगर कभी-कभी मैं ज़िंदगी में व्यस्त हो जाऊं अपनी पर्सनल लाइफ में, वैसे तो मेरी पर्सनल लाइफ कुछ बची है नहीं, आप देखते होंगे, हाँ तीन सौ पैंसठ दिन में मैं लगभग तीन सौ पचास दिन तुम्हारे सामने आता हूँ, साल भर में दस पंद्रह दिन चाहे इधर उधर हो जाऊँ, तो टाइम वही है। कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाता है तो आप लोग उसे समझा करो अपने अनुसार कि हाँ थोड़ा लेट है, आज शुरू होगा बाद में। तो सारी सूचना हम आपको Telegram channel पे दे देते हैं, ऐसा नहीं कि यूट्यूब पे हरदम वीडियो बनाने लगेंगे तुरंत, टाइम इतना नहीं होता है। तो अगर कोई वजह हो जाती है तो जो आ, क्या बोलते हैं, जानकारी है क्लास की अपडेट, वो हम टेलीग्राम पे आपको दे देते हैं, ठीक है। तो आप लोग एक काम कर सकते हो, PVR Study को बाबू टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम क्या है नहीं जानते हो, यूट्यूब पे सर्च करो, यूट्यूब पे सर्च करो टेलीग्राम PVR Study, कहाँ पर, यूट्यूब पर। तुम्हें एक वीडियो मिल जाएगा सबसे ऊपर, उसे देख लेना, उसमें मैंने खुद बताया सब कुछ कि टेलीग्राम क्या है, कैसे ज्वाइन करते हैं, कैसे क्या होता है, वहाँ पे सब मैंने बताया है। आल वीडियोज इनका नाम है बेटा, देखो हमारा नाम है rajkumarYadav, और ये जो चैनल का नाम है जिसे तुम यूट्यूब पे सर्च करोगे वो है PVR Study। ये मैं लिख रहा हूँ, पीवीआर स्टूडियो लिखोगे, कुछ बच्चे लिखते हैं तब भी आता है, पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं, आ जाता है। यूट्यूब जानता है भाई इतने बच्चे हैं, सब गंदे हैं, अच्छे नहीं हैं, तो कुछ भी लिखने से आ जाता है वो।